दोस्तों ट्रेन की पट्रियों के इर्द गिर्द गिट्टी क्यों पड़े होते हैं। कई ऐसी चीजें होती हैं जिने हम देख कर भी अंदेखा कर देते हैं। या हम देखते हैं लेकिन उनके महत्य से अंजान होते हैं। जरासल हम सभी ने रेल में कई फार शफर किया है लेकिन अगर आपने कभी गोर किया होग तो रेल की पट्रियों के आज पास गिट्टी पड़े होते हैं क्या कभी आपने सोचा है कि पट्रियों के आज पास ये गिट्टी क्यों पड़े होते हैं क्या इनका कोई खास उद्देश है अगर आपने अब तक इस बात पर गौर नहीं किया तो साइद अब आपके मन में इस सवाल का उत्तर जानने की जिग्यासा जरूर हो रही होगी तो चलिए आज हम आपको इसका जवाब बताते हैं कि क्यों रेल की पट्रियों के आस पास गिट्टी रखे जाते हैं जगा बनाये रखता है और पानी को निकलने के लिए रास्ता बनाता है इन गिट्टी से ट्रेन की पट्रे पर कोई पेर पौधे नहीं उगाता है या गिट्टी ट्रेन के द्वारा उत्पन कमपन को भी कम करता है जब ट्रेन पट्रियों पर चलती है तो पट्रियों में कमपन पैदा होता है और इस कारण पट्रियों के फैलने की संभावना बढ़ जाती है मौशम के बदलाव के समय भी पट्रियों के फैलने की संभावना होती है इसलिए पट्रियों के इर्द गिर्द नुकीले पैने गिट्टी डाले जाते हैं जिससे कमपन कम हो और पट्रियों के इर्दिगेर्द जंगली घास या पेड़ पौधे ना लगे पट्रियों के नीचे लकड़ी की फ्लेट लगाने का दूसरा कारण ये भी होता है कि जब ट्रेन चलती है तो सारा भार पट्रियों की बजाए लकड़ी के ऊपर आ जाता है औ और आज पास गिट्टी होने के कारण इसकी काफी बल मिलता है जिससे यहां फिशलती भी नहीं है गिट्टियों की मातरा रेलवेट ट्रक के हिसाफ से बिचाई जाती है गिट्टी की गहराई भी यातायात की घनत के साथ भी भिन्न हों क्योंकि तेज और भारी यतायात में अधेक स्थीरता की अवैसकता होती है गिट्टी की मात्रा भी बश्यों में बढ़ती जाती है क्योंकि अधिक से अधिक गिट्टी को धेर कर दिया जाता है ट्रेन को पट्री पर दोड़ने पर कई दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा इस वज़ा से भी पट्री पर गिट्टी रखता है जब पट्री पर ट्रेन चलती है तो कमपन पैदा होता है और इस करण पट्रियों के फैलने की संभावना बढ़ जाती है कमपन कम करने के लिए और पट्रियों को फैलने से बचाने के लिए पट्रे पर गिट्टी बिशाये जाते हैं पट्रे पर जब ट्रेंज चलती है तो सारा वजन कंक्रीट के बने सिलीपर आजाता है इससे आज पास मौजूद गिट्टी के कंक्रीज के बने स्लीप को इस्थिर रहने में आसानी होती है इन गिट्टी की वज़ा से स्लीपर फिसलते नहीं है पट्री पर गिट्टी बिछाने का एक उद्देश यह भी होता है कि पट्रियों में जल भराव की समस्या ना हो इसके अलावा ट्रेक में बिचे गिट्टी पानी से बहते नहीं है गिट्टी ना बिचाई जाती तो सारे रेलवे ट्रेक धूल से सने होते अपने रोड से एक बस यह ट्रक क्या गोजर जाता है फूरी सड़क और आज पास धूल फैल जाती है तो इतनी बड़ी ट्रेन निकलती तो क्या होता इस कारण भी गिट्टी धूल से बचाती है दोस्तों इस वीडियो में दी गए जानकरी अगर आपको अच्छी लेगी है तो वीडियो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों में वार्ट्स ओफ फैस्बुक पर इसे ज्यादा से ज्यादा से शियर करें और लेटर है जीके के जनल नॉलेज के आगे भी ऐसी वीडियो पुश्वाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें